Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2021 से संबंधित top 25 MCQs, जो कि अपकमिंग सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अभी group d का भी एग्जाम दोस्तों स्टार्ट हो गए हैं, तो इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी ये वीडियो। तो आप इस वीडियो को जितना हो सके लाइक करिए और अपने दोस्तों को और अपने ग्रुप में भी जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं ज्वाइन किया है तो मैं आपको प्लस के बेनिफिट बता देता हूं, क्योंकि आप सब्सक्रिप्शन जब भी ज्वाइन करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि अनअकैडमी प्लस पे क्या-क्या मिलता है। देखिए, लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर कोर्सेज मिलते हैं, वीकली टेस्ट, अनलिमिटेड एक्सेस, यानी कि आप किसी भी एजुकेटर की क्लास देख सकते हैं, पर्सनल गाइडेंस मिलती है, टेस्ट एनालिसिस, एक्सपर्ट गाइडलाइन मिलती है दोस्तों, स्टडी प्लानर मिलता है, स्टडी मेटल और भी बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो अनअकैडमी प्लस पे आपको मिलती हैं जब आप अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लेते हैं। प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करने से पहले आपको एक रेफरल कोड की जरूरत होती है। रेफरल कोड याद रखिएगा, स्टडी रहना ये सभी कैटेगरी में एप्लीकेबल है। SSC, UPSC, railway, bank, NEET, IT, JEE, जो भी एग्जाम के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं, आप या तो आप तैयारी करना चाहते हैं, आपका दोस्त या आपका फ्रेंड, जो भी मतलब रिलेटिव, आप उसको भी बता सकते हैं कि इस कोड को लगा के आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं। अभी सफलता बैच स्टार्ट हो रहा है दोस्तों सेवनटीन नवंबर से, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें आप ये जरूर देखिएगा, SSC कैटेगरी, कैटेगरी का मैं बता रहा हूँ, बाकी की कैटेगरी में भी यही चीज़ एप्लीकेबल होगी कि आप जब भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, ये जरूर देख लिया करें कि मंथली सब्सक्रिप्शन आपको कितना मिलता है। ठीक है, जैसे आपको 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपको 325 पर मंथ का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, और अगर आप 12 मंथ का ज्वाइन करते हैं तो 542 पर मंथ मिलता है, और 6 मंथ का अगर आप सब्सक्रिप्शन के साथ में जाते हैं तो 900 पर मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको मिलता है। तो आप देख सकते हैं कि 325 सबसे चीप है, और जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करोगे तो ये सब्सक्रिप्शन और भी कम हो जाएगा। ठीक है, तो आप इस कोड को अप्लाई करके सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करिए और अच्छे से तैयारी करिए। ठीक है, तो चलिए अभी शुरू करते हैं इस क्लास को, पूरा एंड तक देखिएगा। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, इनमें से किसे 2021 अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो फटाफट जल्दी से जितने भी स्टूडेंट को आंसर पता है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताते रहिएगा। दोस्तों 2021 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, बिल्कुल इन तीनों को, यानी कि उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ऐसे ही मैं डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन कराने वाला हूँ। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, भाविना पटेल को 2021 अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, वह किस खेल से संबंधित है? ठीक है, जल्दी से आंसर बता दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो, हो जाएगा पैरा टेबल टेनिस से संबंधित है ये, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है भाई, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आजकल पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन आता है, इनमें से किसे 2021 द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया?
तो इनमें से किसे 2021 द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा मेरे प्यारे दोस्तों सरकार तलवार को, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 2021 में कितने व्यक्तियों को लाइफ टाइम श्रेणी में द्रोणाचार्य दिया गया है? तो 2021 में दोस्तों लाइफ टाइम श्रेणी में द्रोणाचार्य दिया गया है पाँच लोगों को। तो यह क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संध्या गुरुंग जिन्हें 2021 में द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है मेरे प्यारे दोस्तों, बिल्कुल सही है, बॉक्सिंग के क्षेत्र में, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। 2021 में अर्जुन पुरस्कार मलखम्ब के खेल में किसे दिया गया है? सॉरी, मलखम्ब के क्षेत्र में दोस्तों किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है हिमानी उत्तम पर्व को, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ये बे होगा, पर्व पे रे बे, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो यह आपको याद रखना है। दोस्तों राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम किस वर्ष बदला गया? और ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर अभी क्या कर दिया गया है? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों 2021 में बदला गया है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है सातवें क्वेश्चन का आंसर। इनमें से किसे 2021 ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? देख, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लवलीना बारगोहेन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी, ठीक है ना। <clears throat> नेक्स्ट है, इनमें से किस पैराशूटर को 2021 ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दोस्तों राइट आंसर is Avani ले, लेखरा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। दोस्तों अर्जुन पुरस्कार की स्थापना हुई थी किस वर्ष में? तो देखिए अर्जुन पुरस्कार की स्थापना हुई थी 1961 में, यानी कि यहाँ पर राइट आंसर बी होने वाला है। 2021 में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए 2021 में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 35, 35 लोगों को 2021 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सीए भवानी देवी को इनमें से कौन सा 2021 खेल पुरस्कार प्रदान किया गया?
तो सीए भवानी देवी को इनमें से कौन सा 2021 खेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा अर्जुन पुरस्कार। Right answer is option A. दोस्तों, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार की स्थापना 2002 में की गई थी। Right answer is option B. निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने 2020 पैरा ओलंपिक में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता था? तो देखिए 2020 के पैरा ओलंपिक की मैं बात कर रहा हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट तो यहाँ पे नीरज चोपड़ा लगा देंगे, तो ध्यान से आराम से सोच समझ के आंसर करिएगा। सुमित अंतिल इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। पैरा ओलंपिक में में इन्होंने भी दोस्तों गोल्ड मेडल जीता है, तो ये राइट आंसर भी होगा। 2021 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किसे प्रदान की गई? तो ये ट्रॉफी दोस्तों दी गई है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ को, यानी कि यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों पहली बार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार रत्न किसे प्रदान किया गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा विश्वनाथन आनंद, यानी कि right answer is option A. Pramod Bhagat जिन्हें 2021 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न से सम्मानित किया गया है, किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा पैरा बैडमिंटन से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय खेल दिवस दोस्तों किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 29 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों कृष्णा नागर को 2021 ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, वह किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों पैरा बैडमिंटन से, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। 2021 में कितने खिलाड़ियों को ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया? तो यह प्रदान किया गया है 12 को, यानी कि 12 लोगों को, तो ऑप्शन होगा बी राइट आंसर। और दोस्तों नीरज चोपड़ा को किस वर्ष में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ये आंसर आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ठीक है। और थोड़ा सा हिंट भी दे देता हूँ, इन दो को छोड़ के बताइएगा, 16 में या 18 में। अब इससे इजी, मतलब मैंने समझो आंसर ही बता दिया है, तो जल्दी से आंसर बताइए, मैं सभी के कमेंट बॉक्स में आंसर का वेट कर रहा हूँ। और प्लीज़ वीडियो को बिना बोले ही लाइक कर दिया करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.